हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है janmadi panch siddhiyan, यानी जन्म वगैरह जैसी पांच जो सिद्धियां है वो कौन सी है, इसका जो मेंशन है ये कैवल्य पाद में किया गया है पहले सूत्र में। तो कैवल्य पाद की शुरुआत कहाँ से होती है? janmadi panch siddhiyon से। तो पहली जो सिद्धि है वो जैसे जो साधक होते हैं उनको कुछ कुछ सिद्धियाँ, जैसे हम बाकी सब तो करते हैं, जैसे कि हमने अभी आगे जो देखा है कि भाई अभ्यास वैराग्य है या क्रिया योग है या अष्टांग योग है, ठीक है, लेकिन उसके अलावा भी कुछ कुछ सिद्धियाँ कैसे मिलती है। तो पहला है जन्मजा, तो यानी जन्म से, तो पुनर्जन्म में जो योगाभ्यास किया होता है ना, उससे जो सिद्धि प्राप्त होती है ना, तो जन्म से ही देखा होगा कि कोई कोई बच्चा जो होता है वो बचपन से बहुत प्रतिभाशाली रहता है, क्योंकि वो पिछले जन्म का जो भी योगाभ्यास के द्वारा जो प्राप्त उसका वहाँ पे जो सिद्धि थी उसको वो इस जन्म में लेके आता है। फिर दूसरा है औषधिजा। औषधिजा मतलब औषधि के सेवन से कायाकल्प हो जाती है, ठीक है। जैसे कि च्यवन ऋषि जो थे उन्होंने च्यवनप्राश खा के बूढ़ापे से वो जुआन हो गए थे, ठीक है। तो ये औषधिजा सिद्धि हो गई। फिर मंत्रजा सिद्धि। मंत्रजा सिद्धि मंत्रोच्चार से निकलने वाली, सॉरी मंत्रोच्चार से मिलने वाली सिद्धि, मंत्रों का अनुष्ठान करना, ठीक है। मंत्रों का अनुष्ठान करना मतलब क्या होता है, जैसे कि अगर एक मंत्र है ओम नमः शिवाय, तो ओम नमः शिवाय में अगर कितने अक्षर है तो नमः शिवाय, पांच अक्षर का मंत्र है नमः शिवाय, ठीक है। तो पाँच, एक अक्षर को एक लाख बार, मतलब एक अक्षर मल्टीप्लाई बाय एक लाख, तो पांच अगर अक्षर है तो पाँच लाख बार। तो जब हम पाँच लाख बार हम जब ओम नमः शिवाय का जाप करते हैं तब हम बोल सकते हैं कि हमने नमः शिवाय मंत्र का अनुष्ठान किया। तो इस तरह से अनुष्ठान करना होता है। मंत्रों का अनुष्ठान करने से और मंत्रोच्चार करने से जो सिद्धि मिलती है उसको मंत्रजा सिद्धि बोलते हैं। गायत्री मंत्र को वैदिक, बेस्ट वैदिक मंत्र बताया गया है, ठीक है। तो गायत्री मंत्र, गायत्री मंत्र में चौबीस अक्षर है, तो अगर हम चौबीस लाख बार गायत्री मंत्र जब बोलेंगे तो उसका अनुष्ठान हुआ ऐसा हम मान सकते हैं। फिर है तपोजा सिद्धि। तो शास्त्रों के अनुसार तप की डेफिनेशन क्या है? तो शास्त्रों के अनुसार तप का मतलब है कष्ट सहन करके भी धर्म का त्याग ना करना, ठीक है। जैसे कि वैसे तो ये उसके साथ एग्जाम्पल मैं दे रही हूँ, इसका वो मतलब नहीं है, लेकिन जैसे आपने देखा है ना कि कोई लोग जो पहले के ज़माने में दिखाते थे पिक्चर, उसमें सीरियल्स वगैरह में कि तप करते हैं झाड़ के नीचे खड़े रह के या जहाँ पे भी, तो देखा होगा कि कितने कष्ट सहन करने पड़ते हैं, लेकिन फिर भी वो अपना धर्म का त्याग नहीं करते हुए उसी प्रोसीजर में जुड़े रहते हैं जब तक भगवान प्रसन्न नहीं हो जाते हैं ना। तो ये यहाँ पे उस तरह से हम याद रख सकते हैं कि शास्त्रों के अनुसार तप का मतलब है कष्ट सहन करके भी धर्म का त्याग ना करना। चित्त की, इससे क्या हो जाएगा, चित्त की जो अशुद्धियाँ है वो नाश हो जाती है, हाँ, और अपूर्व शक्ति का प्रादुर्भाव होता है, यानी कि जो शक्ति हमने कभी पहले फील नहीं करी, ऐसी शक्ति का हमको अनुभव होता है, ठीक है? और बिना तप के कभी भी महान कार्य सिद्ध नहीं होते। ये हो गया तपोजा सिद्धि। और लास्ट है मन समाधिजा सिद्धि। समाधिजा सिद्धि इस अवस्था में जो शक्ति पहले नहीं थी, वो शक्ति हमें वो शक्ति साधक को प्राप्त होती है, ठीक है? तो अगर इसमें क्या होता है कि कभी कभी इंटरव्यू में हमको बोलते हैं कि janmadi panch siddhiयों के बारे में तीन मिनट के लिए बताओ, तो भी तीन मिनट के लिए इसमें बोलना बड़ा डिफ़िकल्ट है। इसीलिए इसको मैंने तप को थोड़ा एलाबरेट कर दिया है, जिससे हम थोड़ा सा लंबा इस टॉपिक को कभी अगर बोलने का आए तो बोल सके। पर अगर शॉर्ट में समझाना है तो बस सबका यही है, जन्म से मिलने वाली सिद्धि, औषधि से मिलने वाली सिद्धि, मंत्र से मिलने वाली सिद्धि, तप से मिलने वाली सिद्धि और समाधि से मिलने वाली सिद्धि। ये है janmadi panch siddhiyan, जो कि कैवल्यपाद का पहला सूत्र है। चलिए, thank you.